हेलो दोस्तों, मैं Pranav Kumar Roy PM study zone channel से। आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से आप लोगों का तैयारी चल रहा होगा। आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए January Current Affairs, जिसका माध्यम है speedy current affairs वार्षिकांक 2021। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जनवरी माह का current affairs. पहला क्वेश्चन देखते हैं। 1 जनवरी 2021 को यूके की संस्था centre for economics and business के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का विश्व में स्थान है। पूछ रहा है centre for economics and business के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का विश्व में स्थान है, तो छठा स्थान है। क्या स्थान है? छठा स्थान है। 1 जनवरी 2021 को मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए? तो मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति झोंग शानशान बन गए। कहाँ के हैं? चीन के। किस देश के निवासी हैं? झोंग शानशान चीन के। 1 जनवरी 2021 को किस राज्य ने एक जिला एक शिल्प नामक अभियान शुरू किया है? तो मध्य प्रदेश ने। एक जिला एक शिल्प नामक अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? मध्य प्रदेश। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 1 जनवरी 2021 को किसने अपना तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया? तो डीआरडीओ ने अपना तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया। 1 जनवरी 2021 को किस राज्य ने कोविड योद्धाओं के सम्मान में एक स्मारक स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो उड़ीसा राज्य ने कोविड योद्धाओं के सम्मान में एक स्मारक स्थापित करने का निर्णय लिया है। 1 जनवरी 2021 को test prep startup Neo Stainless का अधिग्रहण किसने किया है? तो अनअकैडमी ने किया है। कौन किया है? Unacademy. Test prep startup Neo Stainless का अधिग्रहण। 1 जनवरी 2021 को भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए? लियोन मेंडोका। भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए? लियोन मेंडोका। 2 जनवरी 2020 को सुगमता से व्यापार सुधारों को अपनाने वाला देश का छठा राज्य कौन बन गया? तो राजस्थान। सुगमता से व्यापार सुधारों को अपनाने वाला देश का छठा राज्य कौन सा राज्य बन गया? राजस्थान। 2 जनवरी 2021 को किस निगरानी पोत को भारतीय तटरक्षक बल में शामिल कर लिया गया है? तो सुजीत। कौन सा भारतीय तटरक्षक बल निगरानी पोत को शामिल कर लिया गया है? निगरानी पोत को सुजीत। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 2 जनवरी 2020 को, यानी यहाँ 21 होना चाहिए, मिसप्रिंट है। 2 जनवरी 2021 को डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर मेमोरियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो के वीरमणि को सम्मानित किया गया। कौन सा अवार्ड से? नरेंद्र दाभोलकर मेमोरियल अवार्ड से।
2 जनवरी 2021 को ग्लोब सॉकर अवार्ड से किसे सदी का बेस्ट फुटबॉलर चुना गया? ग्लोब सॉकर अवार्ड में किसे सदी का बेस्ट फुटबॉलर चुना गया? क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। 2 जनवरी 2021 को किस देश की नौसेना ने आधिकारिक रूप से पनडुब्बी आईएनएस सिंधुवीर को प्रतिस्थापित किया है? तो म्यांमार की सेना ने। कौन देश की सेना ने? म्यांमार की नौसेना ने। 2 जनवरी 2021 को ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष पर पहुंच गया। कौन सा देश शीर्ष पर पहुंच गया? न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर टेस्ट रैंकिंग में। 2 जनवरी 2021 को किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है? तो ऑस्ट्रेलिया ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 2 जनवरी 2021 को किसे क्वीन एलिजाबेथ ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया है? तो लुइस हैमिल्टन को। किसे? लुइस हैमिल्टन को। कहाँ का यह सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? इंग्लैंड का। 2 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है? तो वो पाकिस्तान के साथ। किस देश के साथ परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है? पाकिस्तान के साथ। 3 जनवरी 2021 को नॉर्थ ईस्ट का पहला जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट किस राज्य में बना है? मेघालय में। कहाँ बना है? मेघालय में। 3 जनवरी 2021 को किसकी जयंती मनाई गई? तो सावित्रीबाई फूले की जयंती मनाई गई। 4 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया। 4 जनवरी 2021 को जारी ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? तो जेफ बेजोस। कौन शीर्ष पर रहा है? ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स 2021 में जेफ बेजोस। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 4 जनवरी 2021 को तूफान बेला के कारण किस देश ने अपनी 50% से अधिक बिजली उत्पन्न की है? तूफान बेला के कारण किस देश ने अपनी 50% से अधिक बिजली उत्पन्न की है? तो वो देश है ब्रिटेन। 4 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो केरल में। कहाँ आयोजित किया जाएगा? केरल में। 4 जनवरी 2021 को किस देश ने मृत्युदंड की सजा को समाप्त किया है? तो कजाकिस्तान की। कौन सा देश है जो मृत्युदंड की सजा को समाप्त कर दिया है? कजाकिस्तान ने। 5 जनवरी 2021 को किस देश ने गर्भपात को वैध यानी लीगल बनाने के लिए एक बिल पारित किया है? अर्जेंटीना ने। कौन सा देश? अर्जेंटीना ने। चार पाँच जनवरी 2021 को किस देश की संसद ने Malala Yousafzai scholarship act pass किया है? तो अमेरिका ने। कौन सा scholarship? Malala Yousafzai scholarship act pass किया है अमेरिका ने। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
6 जनवरी 2021 को किस राज्य ने बर्ड फ्लू को अपना राज्य आपदा घोषित किया है? तो केरल राज्य ने बर्ड फ्लू को राज्य आपदा घोषित किया है। 6 जनवरी 2021 को आईओसी ने अपने ईंधन स्टेशनों के पास स्थानीय समुदाय को जरूरतों को पूरा करने के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो प्रयास। कौन सी पहल शुरू की है? प्रयास। 6 जनवरी 2021 को किस देश में फ्लाई विंग नामक नई एयरलाइंस शुरू हुई है? भारत में। कहाँ शुरू हुई है? भारत में। 6 जनवरी 2021 को किस देश में फ्लाईविंग नामक एयर नई एयरलाइन शुरू हुई है? तो भारत में। 6 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? ग्लू गुलमर्ग में। कहाँ? गुलमर्ग में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 7 जनवरी 2021 को किस राज्य ने एम पेंशन ऐप लॉन्च की है? तो मणिपुर ने। कौन सा pension app? M pension app launch की है मणिपुर ने। 7 जनवरी 2021 को भारतीय सेना द्वारा बनाए गए ह्यूमन राइट सेल की के प्रमुख कौन बने हैं? गौतम चौहान। भारतीय सेना द्वारा बनाए गए ह्यूमन राइट सेल के प्रमुख कौन बने हैं? गौतम चौहान। 7 जनवरी 2021 को एशिया प्रशांत में गूगल क्लाउड का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? करण बाजवा को। किसे नियुक्त किया गया? करण बाजवा को। 9 जनवरी 2021 को अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन ने अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया है? मैरिक गारलैंड को। 9 जनवरी 2021 को पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली मैच पहली महिला मैच अधिकारी कौन बनी है? क्लेयर पोलोसाक। पहली महिला मैच अधिकारी पुरुषों के टेस्ट मैच में कौन बनी है? क्लेयर पोलोसाक। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 9 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित सोलहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन का विषय क्या था, यानी थीम क्या था? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। क्या था? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। 10 जनवरी 2021 को द क्रॉनिकल ऑफ फिलेंथ्रोपी के द्वारा जारी सबसे बड़े दान की वार्षिक सूची में कौन शीर्ष पर रहा? Jeff Bezos. Jeff Bezos कौन रहा बड़े दान की वार्षिक सूची में? Jeff Bezos. 10 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार कितने देशों में 1.34 करोड़ एनआरआई रहते हैं, यानी निवास करते हैं? तो 210 देश में। 10 जनवरी 2021 को केंद्र सरकार ने लद्दाख में किस नदी पर आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो सिंधु नदी पे। कहाँ दी है? केंद्र सरकार ने लद्दाख में सिंधु नदी पे आठ जल विद्युत परियोजनाओं की मंजूरी दी मंजूरी दी है। ग्यारह जनवरी 2021 को बिंदु सागर सफाई परियोजना का शुभारंभ कहाँ हुआ है? उड़ीसा में। कहाँ हुआ है? उड़ीसा में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ग्यारह जनवरी 2021 को जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा परीक्षा के उम्मीदवारों की आयु सैंतीस से घटा घटाकर कितने वर्ष कर दी गई है? तो बत्तीस वर्ष। सैंतीस से घटाकर बत्तीस वर्ष करने वाला केंद्र शासित राज्य जम्मू कश्मीर बन गया है सिविल सेवा के परीक्षाओं में। ग्यारह जनवरी 2021 को किसने अपने संविधान को जानो नामक पहल शुरू की है? तो केंद्र सरकार ने। केंद्र सरकार ने अपने संविधान को जानो नामक पहल की शुरुआत की। ग्यारह जनवरी 2021 को किस राज्य में भारत का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया? तो उड़ीसा में। कहाँ स्थापित किया गया है भारत का पहला फायर पार्क? उड़ीसा में। ग्यारह जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला इंडोर स्की पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? कुफरी में। कहाँ? कुफरी में। 12 जनवरी 2021 को इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश किसे चुना गया? तो बांग्लादेश को। किसे चुना गया? इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश बांग्लादेश को। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 12 जनवरी 2021 को भारत ने अपने लिथियम भंडार की खोज किस राज्य में की है? तो कर्नाटक में की है। लिथियम भंडार की खोज कर्नाटक में की है। 12 जनवरी 2021 को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए गठित अधिकार प्राप्त पैनल का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? आर एस शर्मा को नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया है? आर एस शर्मा को। 12 जनवरी 2021 को के वी आई सी द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया है? नितिन गडकरी ने लॉन्च किया है। 12 जनवरी 2021 को फुटबॉल के इतिहास में अब तक संयुक्त सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। कौन बन गए हैं सर्वाधिक गोल करने वाले, संयुक्त सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। 13 जनवरी 2021 को हुरन ग्लोबल 500 रिपोर्ट में कितने भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया है? तो 11 भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 13 जनवरी 2021 को किस राज्य ने चंद्रभागा और तालसारी समुद्र तट को विकसित करने का निर्णय लिया है? तो उड़ीसा राज्य ने। 13 जनवरी 2021 को भारत वियतनाम रक्षा सुरक्षा वार्ता के लिए तेरहवें संस्करण की अध्यक्षता किसने की? डॉक्टर अजय कुमार ने। 14 जनवरी 2021 को आरबीआई ने जिस राज्य के बसंत दादा नगरी सहकारी बैंक को का लाइसेंस रद्द किया है वो महाराष्ट्र राज्य के हैं। किस राज्य के? महाराष्ट्र राज्य के आरबीआई के द्वारा लाइसेंस रद्द किया गया है, वह कौन सा बैंक है? बसंत दादा नगरी सहकारी बैंक। कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के। 14 जनवरी 2021 को किस एम्स ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता है? एम्स भुवनेश्वर ने। कौन सा? भुवनेश्वर एम्स ने तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता है लगातार। 14 जनवरी 2021 को किस राज्य ने परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य ने। कौन सा राज्य ने परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य ने। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। 14 जनवरी 2021 को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधार को लागू करने वाला देश का आठवां राज्य कौन बन गया? केरल। 14 जनवरी 2021 को दुनिया की सबसे पुरानी गुफा चित्रकला की खोज कहाँ की गई है? इंडोनेशिया में। कहाँ की गई है? इंडोनेशिया में। 14 जनवरी 2021 को किस राज्य ने सरकारी स्कूलों के अंग्रेजी शिक्षकों के लिए टीसॉल कोर सर्टिफिकेट प्रोग्राम शुरू किया है? दिल्ली ने। शिक्षकों के लिए टीसॉल कोर सर्टिफिकेट प्रोग्राम शुरू किया है दिल्ली ने। 15 जनवरी 2021 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हवाई टैक्सी सेवा का उद्घाटन किया है? हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री ने हवाई टैक्सी सेवा का उद्घाटन किया है। 15 जनवरी 2021 को यूएसए ने किस देश को आतंकवाद के राज्य में राज्य प्रायोजक के रूप में फिर से नामित किया है? क्यूबा को। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। 16 जनवरी 2021 को डीआरडीओ द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल का नाम क्या है? अस्मी। क्या नाम है? अस्मी। किसके द्वारा विकसित किया गया है? पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल डीआरडीओ के द्वारा। 16 जनवरी 2021 को स्कॉच चैलेंजर अवार्ड किसे प्रदान किया गया? अर्जुन मुंडा को। अर्जुन मुंडा को कौन सा चैलेंजर अवार्ड? स्कॉच। अर्जुन मुंडा अभी आदिवासी यानी जनजातीय मंत्री हैं। 16 जनवरी 2021 को किसे सिल्वर साल्वर से सम्मानित किया गया है? पृथ्वी पाल सिंह को। किसे? पृथ्वी पाल सिंह को। 17 जनवरी 2021 को किस राज्य ने पक्षियों को बचाने के लिए करुणा अभियान चलाया है? गुजरात राज्य ने। पक्षियों को बचाने के लिए कौन सा अभियान चलाया है? गुजरात ने करुणा अभियान। 17 जनवरी 2021 को संक्रांति का प्रारंभिक पारंपरिक त्यौहार कहाँ मनाया गया? ढाका में। संक्रांति का पारंपरिक त्यौहार कहाँ मनाया गया? ढाका में। 17 जनवरी 2021 को पेप्सिको ने कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारण किया है? 2040 तक। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
17 जनवरी 2021 को किस देश ने यूएनएचआरसी की अध्यक्षता प्राप्त की? फिजी ने। किसकी अध्यक्षता प्राप्त की? यूएनएचआरसी की अध्यक्षता प्राप्त की फिजी ने। 18 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री मोदी ने स्टैचू ऑफ यूनिटी को देश के विभिन्न भागों से जोड़ने के लिए कितने ट्रेनों की शुरुआत की है? तो 8 ट्रेनों की। 18 जनवरी 2021 को भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? मनीष कुमार। भारत में सबसे पहला जो कोविड नाइन्टीन का टीका लगा किसे लगा? मनीष कुमार को। 18 जनवरी 2021 को किस मंत्रालय ने सक्षम अभियान का शुभारंभ किया? पेट्रोलियम मंत्रालय ने। कौन सा मंत्रालय ने? पेट्रोलियम मंत्रालय ने सक्षम अभियान का शुभारंभ किया। 18 जनवरी 2021 को भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन कहाँ किया गया? बेंगलुरु में। ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन कहाँ किया गया? बेंगलुरु में। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। 19 जनवरी 2021 को किस देश ने ओपन स्काई ट्रीटी से अलग होने की घोषणा की है? रूस ने। 19 जनवरी 2021 को किस राज्य में पौष परवान मेला मनाया गया? त्रिपुरा में। कौन सा मेला? पौष परवान मेला मनाया गया। कहाँ मनाया गया? त्रिपुरा में। 19 जनवरी 2021 को किस राज्य में पहले पक्षी उत्सव कलरव का उद्घाटन किया गया? तो बिहार में। पक्षी उत्सव कलरव का उद्घाटन कहाँ किया गया? बिहार में। 20 जनवरी 2021 को जारी इंडेक्स इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो कर्नाटक। कौन से इंडेक्स में? इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में। 20 जनवरी 2021 को 43वीं कोकबोरोक दिवस किस राज्य में मनाया गया? त्रिपुरा में। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। 20 जनवरी 2021 को कहाँ में स्ट्रॉबेरी महोत्सव का उद्घाटन किया गया? झांसी में। कहाँ किया गया? स्ट्रॉबेरी महोत्सव का उद्घाटन झांसी में। 20 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार किस राज्य में भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम खोला जाएगा? तो केरल में। भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम खोला जाएगा कहाँ? केरल में। 20 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने ड्रैगन फल का नाम कमलम रखने का फैसला किया है? तो गुजरात ने। ड्रैगन फल का नाम बदलकर कमलम रखने का फैसला किया है गुजरात राज्य ने। 21 जनवरी 2021 को किस राज्य में स्थित गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदला गया है? तो महाराष्ट्र में। गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदला गया है महाराष्ट्र में। 21 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश से 21 मिग उनतीस और 12 सुखोई 30 एम के आई लड़ाकू विमान खरीदने का फैसला किया है? तो रूस से। कहाँ से खरीदने का फैसला किया है? रूस से। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
21 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ पनडुब्बी बचाव सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सिंगापुर के साथ। 21 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने शिवराजपुर बीच को विकसित करने की घोषणा की है? गुजरात ने। 21 जनवरी 2021 को हावड़ा कालका मेल का नाम किसके नाम पर रखा गया है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर। 21 जनवरी 2021 को तैंतालीसवां रेडियो हिल्स यंगिस्तान का दिल, क्या तैंतालीसवां रेडियो हिल्स यंगिस्तान का दिल नामक पहला ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन कहाँ लॉन्च किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश में। 21 जनवरी 2021 को भारतीय सेना के पहले उप प्रमुख, भारतीय सेना के पहले उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? चांडी प्रसाद मोहंती को। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 22 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने युवाओं को व्यावसायिक उद्यम शुरू कराने के लिए स्वयं योजना शुरू की है? असम सरकार ने। 22 जनवरी 2021 को जम्मू कश्मीर में प्रस्तावित चटरगला सुरंग जिला को किस जिला से जोड़ेगी? टोडा से। 22 जनवरी 2021 को किस अभिनेता के नाम पर दक्षिण दिल्ली के एंड्रूजगंज में एक सड़क का नाम रखा गया है? तो सुशांत सिंह राजपूत के नाम पर दक्षिण दिल्ली में एंड्रूजगंज में एक सड़क का नाम रखा गया है। 23 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? पराक्रम दिवस। कौन सा दिवस मनाया गया? 23 जनवरी 2021 को पराक्रम दिवस। यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग अच्छे से इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 23 जनवरी 2021 को उत्तराखंड राज्य का पहला बाल मित्र थाना किस पुलिस स्टेशन में स्थापित किया गया है? तो डालनवाला में। कहाँ? डालनवाला में। उत्तराखंड में पहला मित्र थाना पुलिस स्टेशन है डालनवाला। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तेईस जनवरी 2021 को भारत के सबसे लंबे रोड आर्च ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया? मेघालय में। तेईस जनवरी 2021 को किसने श्रम शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है? अर्जुन मुंडा ने। तेईस जनवरी 2021 को किस राज्य ने आयुष्मान भारत बीमा योजना का नाम बदलकर आयुष्मान भारत महात्मा गांधी स्वास्थ्य बीमा योजना किया है? राजस्थान ने। आयुष्मान भारत बीमा योजना का नाम बदलकर आयुष्मान भारत महात्मा गांधी स्वास्थ्य बीमा योजना किया है राजस्थान ने। तेईस जनवरी 2021 को माइकल एंड शीला हेल्थ पुरस्कार किसे मिला है? निखिल श्रीवास्तव को। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तेईस जनवरी 2021 को समृद्ध तौशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला कहाँ शुरू हुआ है? उड़ीसा में।
24 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या 100 से बढ़ाकर 150 दिन कर दी है? तो वो है उत्तराखंड सरकार ने। 24 जनवरी 2021 को नेताजी बस टर्मिनल की आधारशिला कहाँ रखी गई है? कटक, उड़ीसा में। 24 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने जेल पर्यटन शुरू करने की घोषणा की है? महाराष्ट्र सरकार ने। कौन से जेल से? यरवदा जेल से। 24 जनवरी 2021 को किसने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो उत्तर प्रदेश ने। कब मनाया? 24 जनवरी 2021 को। 25 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? पर्यटन दिवस। कौन सा दिवस 25 जनवरी को मनाया गया? पर्यटन दिवस। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 25 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से कितने बच्चों को सम्मानित किया गया? 32 बच्चों को। 25 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मुफ्त कोचिंग सुविधा अभ्युदया योजना की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश ने। 25 जनवरी 2021 को किस राज्य में एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम नामक योजना शुरू की गई है? राजस्थान में। कौन सा योजना? एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम योजना। 25 जनवरी 2021 को सृष्टि गोस्वामी किस राज्य की एक दिन की मुख्यमंत्री बनी है? तो उत्तराखंड की। सृष्टि गोस्वामी एक दिन के लिए उत्तराखंड की मुख्यमंत्री बनी। 25 जनवरी 2021 को एक ही रॉकेट पर 143 उपग्रह लॉन्च करने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? स्पेस एक्स ने। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 25 जनवरी 2021 को किस राज्य की सीमा पर ऑपरेशन शरद हवा शुरुआत हुआ है? तो राजस्थान राज्य की सीमा पे ऑपरेशन शरद हवा। 26 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। 26 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। 26 जनवरी 2021 को 2 लाख श्रमिकों को टीकाकरण करने वाला पहला राज्य कौन बन गया? कर्नाटक। 2 लाख श्रमिकों को टीकाकरण करने वाला पहला राज्य कर्नाटक। 26 जनवरी 2021 को बाजार पूंजीकरण के आधार पर देश की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बन गई? टीसीएस। 26 जनवरी 2021 को किस राज्य में खोली गई नई चींटी प्रजातियों का मतलब खोजी गई नई चींटी प्रजातियों का नाम प्रोफेसर अमिताभ जोशी के नाम पर रखा गया है? तमिलनाडु। क्या नाम रखा गया है? उकेरिया जोशी। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 26 जनवरी 2021 को जारी सूचना के अनुसार रिपब्लिक डे परेड में शामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पायलट कौन थी? तो भावना कांत यानी भावना कंठ। 26 जनवरी 2021 को वार्षिक कार्यक्रम भारत पर्व 2021 का उद्घाटन किसने किया है? ओम बिरला ने। 26 जनवरी 2021 को राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ चुनावी आचरण पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया? मेघालय को। 27 जनवरी 2021 को अंकटाड द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में एफडीआई का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश कौन बन गया? चीन। और दूसरा स्थान अमेरिका। 27 जनवरी 2021 को कहाँ नाव पुस्तकालय की शुरुआत की गई? तो कोलकाता में। नाव पुस्तकालय की शुरुआत की गई कोलकाता में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 27 जनवरी 2021 को चर्चा में रहे कर्नाटक का पहला भारतीय ग्रे वुल्फ अभ्यारण्य कहाँ स्थापित किया गया है? कोप्पल में। 27 जनवरी 2021 को चार दिवसीय काव्य उत्सव कवि तावीज किस राज्य में आयोजित किया गया है? केरल में। चार दिवसीय काव्य उत्सव कवि तावीज किस राज्य में आयोजित किया गया है? केरल में। 27 जनवरी 2021 को सुभाष चंद्र बोस आपदा पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? राजेंद्र कुमार भंडारी को। 27 जनवरी 2021 को हुनर हाट के 24वें संस्करण का उद्घाटन किस शहर में किया गया? लखनऊ में। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 28 जनवरी 2021 को काजा क्लास किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री है बनी है? एस्टोनिया की। काजा क्लास किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? एस्टोनिया की। 28 जनवरी 2021 को एम आई इंडिया ने किसके साथ मिलकर शिक्षा हर हाथ के, के लिए पहल शुरू की है? सोनू सूद के साथ मिलकर। एम आई इंडिया ने शिक्षा हर हाथ के लिए पहल शुरू की है किसके साथ मिलकर? सोनू सूद के साथ मिलकर। 29 जनवरी 2021 को विश्व की सबसे ज़्यादा बिकने वाली वाहन निर्माता कंपनी कौन बनी है? टोयोटा। कौन है जो विश्व की सबसे ज़्यादा वाहन निर्माता कंपनी बिकने वाली? टोयोटा। 29 जनवरी 2021 को स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ का शुभारंभ कहाँ किया गया? राजस्थान में। 29 जनवरी 2021 को नई दिल्ली में किस देश के दूतावास के पास बम विस्फोट हुआ है? इजरायली दूतावास के पास। कौन से दूतावास के पास बम विस्फोट हुआ है नई दिल्ली में? इजरायली दूतावास के पास। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 29 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस के परेड में किस राज्य की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता? तो उत्तर प्रदेश की राम मंदिर झांकी ने। 30 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? शहीद दिवस। 30 जनवरी 2021 को 23 नए गार्बेज कहाँ खोले गए हैं? दिल्ली में। तीस जन तीस जनवरी 2021 को किस राज्य ने मिशन भगीरथी के नाम से स्वयं का पैकेज पेयजल लॉन्च किया है? तेलंगाना ने। 30 जनवरी 2021 को जारी एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में देश भारत कौन से स्थान पर रहा? यानी दसवें स्थान पर। एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर रहा? दसवें स्थान पर। तीस जनवरी 2021 को चीन के कोविड नाइन्टीन टीके को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपियन यूनियन का देश कौन बन गया? हंगरी। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तीस जनवरी 2021 को थीपुसुम त्यौहार कहाँ मनाया गया? तमिलनाडु में। तीस जनवरी 2021 को किस देश का माउंट मेरापी ज्वालामुखी फटा है? किस देश का माउंट मेरापी ज्वालामुखी फटा है? इंडोनेशिया का। इकतीस जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व कुष्ठ रोग दिवस। इकतीस जनवरी 2021 को भारत और किस देश ने सतत विकास और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के लिए पहल शुरू की है? तो फ्रांस ने। इकतीस जनवरी 2021 को चर्चा में रहा भारत का पहला डॉग पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? चंडीगढ़ में। इकतीस जनवरी 2021 को जारी कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक 2020 में अपना देश भारत कौन से स्थान पर रहा है? छियासवें स्थान पे। शीर्ष कौन रहा है? वियतनाम। इकतीस जनवरी 2021 को किस देश के शासन प्रमुख को वहां की सेना ने बंदी बनाकर तख्ता पलट कर दिया है? एक साल के लिए अपने देश में इमरजेंसी लगा दिया म्यांमार की सेना ने। कहाँ तख्ता पलट हो गया है? म्यांमार में। तो आज के लिए इतना ही।
मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं वीडियो को लाइक कीजिए। अगले माह का current affairs मैं लेकर फिर आऊँगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।